Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम लोड प्रोसेसर का एक काफी इंपॉर्टन टूल के बारे बात करने वाले हैं, जिसे हम लोड फॉर्मेट पेंट ब्रस या फॉर्मेट पेंटर कहते हैं, so let's begin. What is the use of format paintbrush? Format paintbrush is used to copy the format of one text and it can be applied to the another text. जैसा कि आपको name से पता चल रहा होगा, format paintbrush, ये पुराख पुराणा के text को बलकि text का क्यों format को copy करता है, और उस format को आप किसी दूसरे text में या paragraph में apply कर सकते हो. तो चलिए हम लोड इसको और अच्छे से clear कर लेते हैं, by the help of practical. जैसा कि आप देख सकते हो, यहाँ पे selected text का font style agency अब भी है, और font size 16 है, और इसका font color blue और background color yellow है. जबकि इस text का, आपको font style times new roman देखने को मिल रहा है, और font size इसका 14 है. अब हमें क्या करना है, हमें इस selected text का सिर्फ format को copy करना है, और उसे हम इस text में apply करना चाहते हैं. बड़ उससे पहले मैं एक बार आपको copy paste करके दिखाता हूँ, अगर आप इस text को simply copy करके paste करते हो, तब क्या होता है? आपका original content का duplicate copy जो है specified location में जाकर के generate हो जाता है, लेकिन format paintbrush में क्या होता है? format paintbrush में आप सिर्फ text का format को copy करते हो, ना कि पूरा का पूरा content को copy करते हो, तो format painter को apply करने के लिए, सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं? first of all we have to select the text which format we want to copy and then go to the standard toolbar and click on format paintbrush, उसके बाद आपको जिस भी text में या paragraph में आपके selected text का format को apply करना होगा, वहाँ पे simply जाकर के आपको mouse pointer को drag कर देना है, अब आप जैसा कि देख पा रहे हो, इसका format बिलकुल change हो चुका है, आप इसको select करो, आप देख सकतो, font style जो की palette times new roman था, अब agency अब भी हो चुका है, font size भी 16 हो चुका है, और font color और background color तो आप देखी रहे हो, इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हम लों next वीडियो में, तब तक के लिए good bye, जै हिन, जै भारत!